राकेज जुनजुनवाला, दोस्तो इस नाम को किसी इंट्रोडेक्शन की जुरुवत नहीं है, मुझे लगता हर एक भारती इनके बारे में जानता है, दोस्तो इनको इंडियान शेयर मार्किट का बिद बुल कहा जाता है, दोस्तो इंडिया में जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जो small investors हैं वो इनको अपना देवता मानते हैं वो लोग इनके पदचिन्नों पे चलना चाते हैं जो एक multi-veggar stock खरेत का करोड़ पती बनना चाते हैं तो हर किसी एक small investor का सपना होता है कि वो आगया जा करके राकेश जुनजुनवाला बने लेकिन दोस्तों राकेश जुनजुनवाला से जुड़ी एक बहुत दुखत खबर हमें इसी महीने मिली उनके खराब हेल्थ की वज़े से 14 अगस 2022 को उनका ध्यान तो गया दोस्तों काफी दिनों से बिमार चल रहे थे और इसी वज़े से उनका ध्यान तो है 14 अगस 2022 को अब दोस्तों बात यहाती है कि जब इतना बड़ा आदमी इस दुनिया में नहीं रहा तो जो उसकी वेल्थ है जो उसकी पूरी जमा पुंजी है उसको कौन समालेगा उसकी जो इन्वेस्मेंट से उसको आगे कौन समालेगा और दोस्तों राकेश जुनजुनवाला ने अभी एक लो कॉस्ट एरलाइन लांच की जो इंडिया में काफी चीप रेट पे आपको फ्लाइट्स प्रोवाइड कराएगी जो एर ट्रेवल प्रोवाइड कराएगी और कुछी दिनों में आप इसके जहाज आसमान में उड़ दमानी जो इंडिया में एक कंपनी है डी मार्ट ये मल्टी ब्रेंड रेटेल स्टोर है दोस्तों इसके ओनर यही है रार दमानी और इनका नाम काफी लोगों ने सुना भी होगा जो शेयर मार्केट से जुड़े हुए वो डी मार्ट को काफी अच्छे से जानते हैं और डी जुन-जुन वाला कि जो वेल्थ होगी जो उनकी इन्वेस्मेंट से उसको मॉनिटर करेंगे आर दमानी और उनकी वेल्थ को ये ट्राइ करेंगे कि उसको सिक्योर रखें और इन्वेस्मेंट को और इंक्रीज करें और उनकी वेल्थ को और बढ़ाएं तो दोस्तों उम्म करिए शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए थैंक यू